नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ अपना Home Entrance Makeover. जी हाँ दोस्तों, ये मेरे घर का मुख्य द्वार है और आज मैं इसी को सजाने वाली हूँ, वो भी बिल्कुल जीरो कॉस्ट में। जो भी मेरे घर में जो भी सामान है उसी से मैं सजाऊंगी, कोई बाहर से मैं सजा जो सामान है वो लेके नहीं आऊँगी। और घर के जो एंट्रेंस एरिया को सजाना बहुत ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि इसी से हम और बाहर वाले अंदाज़ा लगा सकते हैं कि घर के अंदर का एरिया कैसा, कितना सुंदर है। तो आज मैं इसी का मेक ओवर करने वाली हूँ। खाली पड़ी दीवार को मैं पूरा भरूंगी दोस्तों, और पूरे आप देखना कि किस तरह से मैं क्या-क्या चीज़ों का यहाँ यूज़ करने वाली हूँ, वो भी बिल्कुल ज़ीरो बजट में, बिल्कुल एक भी रुपए खर्च किए बिना। तो पूरे एरिया को मैं सजाने वाली हूँ। काफ़ी दिन से सोच रही थी मैं इस एरिया को डेकोरेट करने की, क्योंकि यहाँ पूरा यानी पूरा खाली पड़ा हुआ है दोस्तों। आप देख सकते हैं दीवार पूरी खाली पड़ी है। जब यहाँ एंट्री करते हैं ना तो बिल्कुल बहुत ही सूना सूना सा लगता है। लेकिन गर्मी इतनी ज़्यादा हो रखी थी, अगर मैं यहाँ प्लांट्स रखती तो पूरे जल जाते, ख़त्म हो जाते। तो अभी मानसून का महीना चल रहा है, काफ़ी अच्छा प्लांट्स ग्रो करने का काफ़ी अच्छा, तो यहाँ प्लांट्स भी मैं रखूँगी तो काफ़ी अच्छे से चलेंगे दोस्तों। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं, चलते हैं। तो मेकओवर करने से पहले दोस्तों मैं पूरा यहाँ से क्लीन कर दूँगी अच्छे से, क्योंकि यहाँ जो है ना सफाई करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। क्योंकि यहाँ जितने भी कुछ भी मैं यहाँ रखूँगी, प्लांट्स वगैरह अगर मैं रखूँगी, तो उससे पहले यहाँ की जो धूल मिट्टी है वो साफ़ करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो यहाँ से मैं पूरा है ना साफ़ कर दूँगी, अच्छे से क्लीन कर दूँगी दोस्तों। और जो सामने आप पोट देख रहे हैं ना, ये भी मैंने खुद से ही बनाए हुए हैं, ये waste मटके से बनाए हुए हैं और दिखने में कितने खूबसूरत लग रहे हैं, लेकिन काफ़ी भारी थे तो यहाँ से मैं इनको हटा नहीं पाई। और ये मेरे कुछ प्लांट्स हैं, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मैं गार्डनर हूँ और प्लांट्स की मेरे पास कमी नहीं है दोस्तों। और प्लांट्स हैं ना वो घर की खूबसूरती का अहम हिस्सा होते हैं। अगर आप घर के अंदर प्लांट्स रखते हैं तो घर की नेगेटिव एनर्जी को दूर करते हैं, पॉजिटिव एनर्जी लेके आते हैं और घर में एक शांति भरा वातावरण बनाते हैं दोस्तों। तो ये प्लांट्स मेरे पास रखे हुए, ये इंडोर प्लांट्स हैं सारे, और इनको मैं अच्छे से साफ़ कर दूंगी, क्लीन कर दूंगी। जितने भी पॉट थे ये इनको भी मैं क्लीन करने वाली हूँ। और चलिए चलते हैं अपने एंट्री एरिया पे, जो जिसका मैं मेकओवर करने वाली दोस्तों। तो ये पूरा मैंने साफ़ कर दिया, यहाँ से पूरा क्लीन कर दिया है, देख सकते हैं आप पूरा यहाँ से क्लीन कर दिया है। और सबसे पहले मैं इस दीवार पर काम करने वाली दो करने वाली दोस्तों। तो दीवार पे इस तरह का मैंने बड़े-बड़े छेद बना लिए हैं। मेरे पास है ना इस तरह के ये सरिया पड़ा हुआ था जो कि घर में ही पड़ा हुआ था, इसको मैंने आठ आठ इंच का इस तरह से कटवा लिया है। और ये मैंने यहाँ से मैं इन दीवारों पे इन सरियों को लगाऊंगी और यहाँ पे मैं ये वॉल सेल्फ है ना वो बनाने वाली हूँ। और जो भी यहाँ मैं सामान यूज़ करूँगी वो मेरे घर पे ही पड़ा हुआ था दोस्तों, कोई सामान मैंने बाहर से नहीं ख़रीदा। तो ये जो सरिये थे वो मैंने छेद में लगा दिए हैं और ये लकड़ी पड़ी हुई थी, ये मैं अपनी मम्मी के घर से लेके आई थी।
मेरी मम्मी के घर पहले कुछ महीने पहले लकड़ियों का काम हुआ था और ये वहाँ पे waste पड़ी हुई थी तो मैं वहाँ से लेके आई थी और ये मैंने एक ही साइज़ के इस तरह से इस भैया से है ना वो कटवा ली है, बिल्कुल एक ही साइज़ के यहाँ ये जितने भी मैंने वॉल सेल्फ बनानी है वो सारी जो लकड़ी के फट्टे वो मैंने कटवा लिए हैं। तो इनको मैं करूँगी पेंट दोस्तों। ऑयल पेंट लिया मैंने, पेंट करना इसलिए ज़रूरी हो जाता है क्योंकि एक तो ये मजबूत बनेगी, क्योंकि हाँ जो मैं जिस भी दीवार पर मैं इन लकड़ियों को लगाने वाली हूँ वहाँ पे धूप भी पड़ेगी, बारिश भी पड़ेगी, तो उससे बचाने के लिए एक तो ये मजबूत भी बनेगी, हमारी लकड़ी है ना वो ख़राब नहीं होगी। तो पेंट करना इसलिए ज़रूरी हो जाता है। और मैं ऑयल पेंट का यूज़ कर रही हूँ, ऑयल पेंट में शाइनिंग भी होती है और लकड़ियों के लिए काफ़ी अच्छा होता है। तो जितने भी लकड़ियों के फट्टे थे उन पर मैंने पेंट है ना वो कर लिया है, पेंट सूख गया है। और जो सरिये थे वो मैंने दीवार पे लगा दिए, लकड़ी मैंने लगा दी। आप देख सकते हैं मैंने है ना चार वॉल सेल्फ यहाँ पे बनाई है। वॉल डेकोरेट करने का वॉल सेल्फ से बढ़िया अच्छा कोई तरीका हो ही नहीं सकता दोस्तों। वॉल को अगर डेकोरेट करना है बिल्कुल ज़ीरो Budget में तो आप इस तरह से वॉल जो है ना सेल्फ इस तरह से लगा दीजिए, दिखने में भी खूबसूरत लगता है, सस्ता भी होता है, बहुत ही सस्ता जुगाड़ू होता है। तो यहाँ मैं कुछ पोट्स रखूँगी इन वॉल सेल्फ में और ये पोट्स नर्सरी पोट है। अगर मैं ऐसे ही इनको रखती तो फिर ये अच्छे से दिखने में भी अच्छे नहीं लगते, तो मैंने इनको पेंट कर लिया है और एक फेस मैंने इन पर बना दिया। देख तो आप देख सकते हैं दिखने में कितने खूबसूरत लग रहे हैं, मुझे तो इतने खूबसूरत लग रहे हैं। मैंने कलरफुल येलो और ब्लू कलर का इस तरह से पेंट कर लिया है। कुछ मेरे पास हैंगिंग बास्केट पड़ी हुई थी वो मैंने यहाँ पे टांग दी है और जितने भी यहाँ पोट्स रखे हुए थे मेरे पास छोटे, जो छोटे साइज़ के थे वो सभी मैंने इन वॉल जो ये सेल्फ बनाई है मैंने उन पे मैंने रख दिया। यहाँ इलेक्ट्रिसिटी का काम हो रहा है, है यहाँ पे वायर वगैरह है, तो यहाँ भी मैंने एक छोटा सा क्यूट सा ये प्लांटर छोटा सा रख दिया है दोस्तों। तो ये पूरी दीवार पे मैंने काम कर दिया, पूरी दीवार को मैंने पूरा भर दिया है दोस्तों। और ये जो एंट्री एरिया है मेरा, यहाँ भी मैं कुछ इंडोर प्लांट रखूँगी। यहाँ बिल्कुल सुना हुआ पड़ा हुआ था और अगर हम प्लांट रखते हैं तो ये घर की खूबसूरती इतनी सुंदर बना देते दोस्तों और घर की में एक पॉजिटिव एनर्जी का जो है ना संचार करते हैं, एक शांति भरा वातावरण उत्पन्न करते हैं। बहुत ही बढ़िया और बहुत ही सुंदर प्लांट मैं यहाँ रख रही हूँ। ये प्लांट मेरे पास ही रखे हुए थे और इनको मैं यहाँ पूरा डेकोरेट करने वाली हूँ प्लांट से दोस्तों। इनके लिए मैंने हाइट का कोई इंतज़ाम नहीं किया है, अगर मैं यहाँ हाइट भी दे सकती थी लेकिन मैंने इन पर इनको ना बिना ऐसे ही नीचे ही रख दिया है। कुछ मैं इस तरह से स्टेयर्स आ रही ऊपर इन पर रख दूँगी। मनी प्लांट है और ये स्नेक प्लांट है, एग्लोनीमा है मेरे पास, क्रूटोन है, जितने भी ये प्यारे प्यारे इंडोर प्लांट है वो सभी मैं यहाँ रख दूँगी। और यहाँ दिखने में इतना खूबसूरत लगता है दोस्तों। यहाँ भी एंट्री जो ये दीवार है ये बिल्कुल सूनी पड़ी हुई थी, तो ये जो डी आई वाई आप देख रहे हैं ये मैंने खुद से बनाया हुआ था। ये आटे की छलनी थी, ये टूट गई थी और यहाँ पर मैंने जूट लपेट के यहाँ भी मनी प्लांट रख दिया है। ये जो छोटा सा आप फ्रॉक का प्लांटर देख रहे हैं ना, वो भी मैंने खुद से ही बनाया हुआ है बोतल से। और ये मैंने लटकने वाले कुछ स्टैंड बनाए हैं, वो भी लकड़ी के ये फट्टे पड़े हुए थे मेरे पास, उसी को मैंने पेंट किया है। और यहाँ जो भी रस्सी पड़ी हुई थी मेरे पास, वो मैंने यहाँ लगा दी दोस्तों। और मंदिर भी मैंने अपना यहाँ रख दिया है और ये, ये जो है ना महादेव का मंदिर है और शिवलिंग मैंने यहाँ रखा हुआ है। ये मैंने जेड प्लांट की टोपियारी बनाई हुई, दिखने में इतना खूबसूरत है। और यहाँ पे मैं, जैसा कि आप सभी जानते हैं, अभी श्रावण चल रहा है, श्रावण मास चल रहा है, तो यहाँ महादेव की रोज़ पूजा करती हूँ मैं। और ये जो मटका है ये भी मैंने खुद से ही इसको डेकोरेट किया है, खुद से ही पेंट किया है। इसको मैंने तोड़ के यहाँ मनी प्लांट लगा दिया। मनी प्लांट जो है ना वो बॉटल के अंदर लगाया हुआ है और बॉटल मैंने इस मटके में रखा हुआ है। नीचे जो स्टैंड है वो भी मटके का ही रखने वाली हूँ। और अब मैं आपको अपना पूरा फाइनली लुक दिखाने वाली दोस्तों। यहाँ से पहले हम जब एंट्री करते थे तो ये दीवार है ना पूरी सूनी दिखाई देती थी, आप देख सकते हैं। लेकिन अब आप देखिए, अब आप मुझे बताइए ये कैसी लग रही दोस्तों, वो भी बिल्कुल ज़ीरो बजट में। कोई बाहर से सामान नहीं खरीदा, कुछ नहीं खरीदा, सब कुछ जो घर में पड़ा हुआ था वही मैंने यहाँ पे लगाया हुआ है। ये जो पॉट्स थे, नर्सरी पॉट्स थे, इनको ही मैंने पेंट करके इनको सुंदर बना दिया है दोस्तों। और ये यहाँ पे जितने भी प्लांट थे वो भी मेरे पास रखे हुए थे, उनको मैंने यहाँ जितने भी इंडोर प्लांट है वो रख दिए हैं। मनी और मंदिर को मैंने थोड़ा सा सुंदर बना दिया दोस्तों। यहाँ डायरेक्ट धूप आती है, आप देख सकते हैं धूप कितनी तेज़ आ रही है। सुबह की दो तीन दिन घंटे की धूप यहाँ आती है। तो यहाँ जो फ्लावरिंग प्लांट है वो भी बहुत ही अच्छे से चलते हैं। पहले गर्मी थी तो यहाँ मैंने कुछ प्लांट्स नहीं रखे हुए थे, तो यहाँ पूरा जो एरिया है वो सूना पड़ा हुआ था, खाली पड़ा हुआ था, आपने देखने में भी अच्छा नहीं लगता था मुझे। तो अब जो है ना यहाँ प्लांट्स है वो काफ़ी अच्छे से चलेंगे, यहाँ इनको लाइट्स भी मिलेगी, हवा भी मिलेगी, क्योंकि यहाँ जो है ना वो बिल्कुल एक बरामदा टाइप में है, स्टेज जा रही है और उसी की जो शेड है वो शेड में है। तो जितने भी प्लांट है वो काफ़ी अच्छे से चलेंगे। तो देख सकते हैं दोस्तों जो एंट्री एरिया है वो मैंने बिल्कुल ज़ीरो बजट में कितना सुंदर, कितना प्यारा बना दिया, क्योंकि एंट्री एरिया है ना सजाना बहुत ज़रूरी हो जाता है। और इसी से हम अंदाज़ा लगा सकते हैं अपनी घर की खूबसूरती कि हमारा घर कितना खूबसूरत है, दिखने में कितना प्यारा लगता है। और प्लांट्स तो है ना वो एक मुझे तो इतने अच्छे लगते हैं जैसे, और मैं एक गार्डनर हूँ तो प्लांट्स तो मैं इतना रखती हूँ, मतलब कितने भी प्लांट्स हो जाए वो मेरे पास कम ही पड़ते हैं। मेरे पास बहुत बड़ा सा गार्डन भी है दोस्तों। तो कैसा लगा मेरा एंट्री एरिया, पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब।